आप लोग सब लोग एकजुट होकर के यहाँ जो उपस्थिति देने का जो काम किया है, इसके बाद मोदी जी का जो नींद है वो उड़ जाएगा। बीजेपी को भगाओ, देश को बचाओ। और हमको आने में देर इसलिए हो गया क्योंकि मोदी जी और अमित शाह जी की कृपा थी, उनके वजह से हम आने में देर हो गए। अगर उनसे समझौता कर लो, उनसे हाथ मिला लो, तो आप राजा हरिश्चंद्र में गिने जाओगे, लेकिन उनके वादों को गिनाओगे, उनसे आप लड़ने का काम करोगे, देश को जोड़ने का काम करोगे, सांप्रदायिक शक्तियों के सामने अगर घुटना नहीं टेकोगे तो ईडी और सीबीआई जो उनके अलायंस पार्टनर हैं उनके सहयोग से आपको दबाने का कोशिश करेगा। लेकिन हम लोग डरने वाले नहीं हैं। आप लोग कहते हैं ना बंगाल में कि लड़बो करबो जीतबो रे, bihari में अगर कहे तो लड़े के बा, करे के बा और जीते के बा। इसलिए सब लोगों को एकजुट होने की जरूरत है। अभी हमारे चौकीदार जी की बात चल रही थी। चौकीदार जी भले ही चौकीदारी कैसे भी करें, लेकिन ये एक बात समझ लें कि आप भले ही चौकीदार हो, लेकिन देश की जनता थानेदार है। अगर गलती करोगे चौकीदारी में, अगर गलती आपने जो की है तो थानेदार जो है आपको सजा देने का काम करेगा, आपको बख्शने का काम नहीं करेगा। बीजेपी के लोग और बीजेपी माइंडसेट की जो मीडिया है वो कहती है कि ये महागठबंधन कैसे, ये तो अलग-अलग राह पर चलते हैं, अलग-अलग बोलते हैं, कभी बैठते हैं नहीं, कभी बैठते हैं, ऐसे कैसे चलेगा? उनको हम बता दें कि हमारे अनेकता में ही एकता है और यही हमारी देश की खूबसूरती है। अलग-अलग राज्य हैं, अलग-अलग भाषा है, दिखने में अलग-अलग है, बोलने में अलग-अलग है, लेकिन फिर भी हम एक हैं, पूरा देश एक है। उसीलिए हम उनको जवाब देना चाहते हैं, हमारी अनेकता में ही एकता है। देश आज टुकड़े टुकड़े इन सांप्रदायिक शक्तियों ने, आरएसएस के लोगों ने करने का काम किया, मोदी जी ने करने का काम किया। आप समझो कि देश फट चुका है और देश को अभी तलवार की जरूरत नहीं, सुई की जरूरत है। और मान लो ये कपड़ा अगर फट जाए तो तलवार काम नहीं आएगा, लेकिन सुई काम आएगा, सुई काम आएगा। आज जितने दल के लोग यहाँ बैठे हैं, आज हम लोग सब लोग सुई का काम कर रहे हैं। अलग-अलग रंग का धागा लगाएंगे और इसको देश को जोड़ने का काम करेंगे और एक रह करके तरक्की के रास्ते पे ले जाने का काम करेंगे। मोदी जी इतना झूठ बोलते हैं, इतना झूठ बोलते हैं। मोदी जी झूठ बोलने के फैक्ट्री हैं।
मैन्युफैक्चरर भी हैं, होलसेलर भी हैं और डिस्ट्रीब्यूटर भी हैं। मतलब बोलते हैं ना कि कोई सामान का प्रचार में आप लोग देखते हो ऐड मिलता होगा, एक के बदले दस, तो मोदी जी एक झूठ बोलेंगे और दस झूठ मुफ्त में दे देते हैं। इसलिए ऐसे लोगों से हम सब लोगों को सजग रहने की जरूरत है, एक साथ रहने की जरूरत है। इनके सावधानी से हम लोग सब लोगों को मिलकर के काम करना होगा। और मोदी जी तो पूरी तरीके से राजनीति दिखावटी है, सजावटी है, बनावटी है और मिलावटी है। उसलिए हम सब लोगों को सजग रहने की जरूरत है। हमको सुनने में आया है कुछ दिन बाद फिर आएंगे, फिर मीठी मीठी बात करेंगे, फिर झूठ बोलेंगे, सब दिखाएंगे, नया नया सपना दिखाएंगे, लेकिन हम लोगों को सावधान रहने की जरूरत है। हम अपने बिहार के लोगों से अपील करना चाहते हैं, जितने भी बिहार के लोग यहाँ उपस्थित हैं पूरे बंगाल में, आप लोग समझ जाइए, बिहार के लोग, आप लोग जितने लोग हो, मोदी जी ने आप लोगों को धोखा देने का काम किया है, विशेष राज का दर्जा नहीं दिया, बिहार की बोली लगाई थी सत्तर हजार करोड़ दूं कि अस्सी हजार करोड़ दूं, लो सवा लाख करोड़ रुपए का पैकेज देता हूं। हम सब लोगों को ठगने का काम किया है और बिहार के लोग तो उड़ती चिड़िया को हल्दी जल लगाना जानते हैं। इसलिए मोदी जी से आप लोग यहाँ बदला लेने का काम करें और जो मोदी जी को हराएगा आप सब लोग मिलजुल करके उनका साथ देने का काम करें, ममता जी के हाथों को मजबूत करने का काम करें। इसलिए ज्यादा कुछ ना कहते हुए आप सब लोगों को दिल से धन्यवाद करता हूं और अपनी बात को यही समाप्त करता हूं।